जब बात उत्तर प्रदेश की सुरक्षा पर आती है तो सरकार से लेकर तमाम सुरक्षा एजेंसियां तक शांत हो जाती है। वजह उत्तर प्रदेश की जनसंख्या से लेकर लाचार कानून व्यवस्था भी है। नमस्कार, मैं ज्योति सिंह और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी नेशनल क्राइम ब्यूरो के उन आंकड़ों के बारे में जिससे सुनने के बाद आप भी कहेंगे कि भले सूबे के मुख्यमंत्री बार-बार कहें कि उत्तर प्रदेश राम राज्य की तरफ बढ़ रहा है, पर सच्चाई किसी से छुपी नहीं है। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि घटनाएं लॉकडाउन में कम हुई हैं, पर जैसे-जैसे लॉकडाउन अनलॉक में बदला, कानून व्यवस्था की सच्चाई सबके सामने आने लगी। हालिया घटनाओं की बात करें तो लगातार पत्रकारों की हत्याओं से भी योगी सरकार की जमकर किरकिरी हुई है। अगर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के गृहनगर गोरखपुर पर बात करें तो आपको भूलना नहीं चाहिए कि बार-बार पूर्व मुख्यमंत्री ने गोरखपुर को गुनाहपुर कहा था। ये घटनाएं सिर्फ गोरखपुर में ही नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के हर जिले में बढ़ी है। ये हम नहीं कह रहे हैं, दरअसल ये एनसीआरबी की रिपोर्ट कह रही है। एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार 2016 से लेकर 2019 के बीच अपराध का ग्राफ 20% बढ़ गया है। और तो और उत्तर प्रदेश में हर दिन 11 रेप कम से कम होते हैं। ये आंकड़े साफ कहते हैं कि उत्तर प्रदेश तेजी के साथ अपराध प्रदेश बन रहा है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और ऐसे ही विशेष खबरों के लिए देखते रहिए CIB INDIA NEWS। धन्यवाद।